तरह सोचिए बीजेपी में इतने चीफ मिनिस्टर्स पड़े हैं MPK हो गए राजस्थान के जो 15-15-20 साल से परफॉर्म कर रहे हैं एक नए आदमी को योगी जिनका प्रभूत केवल और केवल एक डिस्टिक तक था उसको उठाके RSS या बीजेपी अपना इतने सर पे क्यों ब जी ने दूसरे इस्टैबलिस जो नेता है मुख्यमंत्री है उनको पीछे छोड़ दिया और पूरी पार्टी में जो है वह एक चेहरा बन गए सबकी पहली पसंद बन गए सबसे पहले एक एक पास आते हैं मित्र मित्र भारती जनता पार्टी के परवक्ता की तरह पीए मत क दिखे इनकी नेम्रा हजूर का पेड़ा हजूर बने यह पार्टी है इस देश की कि अका शणिए भार्टी में हो तके जनकी तरह थार फिर मन गेसा तरह का यह प्यादी की झाल झाल ट्वीटर इंडिया की ताजा रैंकिंगे योगी चौथे नंबर पर पहुँच गए ट्वीटर पर सियम योगी के फॉलस की संख्या 2015 में जहां 2644 थी वहीं अब यांकडा 31 लाग से उपर पहुच चुगा है अब फेस्टू की बात करें तो 19 मार्च को शपत लेने के दिन जहां 15269 लोगों ने उनका पेज लाई किया था अब ये आंकडा 56 लाग को पार कर गया है राजनेताओं की लिस्ट में पहले नंबर पर वैसे तो पिये मोदी हैं दूसरे नंबर पर आहुल गांधी तिसरे नंबर पर अमित्र शाह और चौथे नंबर पर सियम योगी हैं लेकिन सियम की लिस्ट में पहले नंबर पर पहुच गए हैं योगी हाले में बीजेपी की स्टार प्रचारक भुमिका ने योगी की लोगप्रियता के ग्राफ में चार चन लगा दिया है सब्सक्षार्eds अब थोड़ा सा मैं दूसरे सेंस में बात करना चारा हूँ अगर फिन रांश लेकिन लोग सबाका चुनाब होना है कि और उस लिहाद से मात्र दो साल के अंदर जहां पर हजार दो हजार चार हजार फैंस हुआ करते थे योगी जी कि आज लाखों भी पहुंच गए त्विटर पे तो 56,57 लाख तक पहुंच गए थोड़ा सा इसका एक एक स्पैंड करके इस नजरियों को हम समझना चाहा रहे हैं और पहले फेज में जो मैं अनालिसिस करूंगा साइंटिफिक करूंगा लाकिन नेताओं की तरह या पॉलिटिकल कि कौन सक्सेज हुआ कौन चुनाओ जीतेगा कौन हारेगा देखिए आप 20 साल पहले पचीस साल पहले देखिए कौन कितना बड़ा फिल्म का हीरो है यह होत इसको मानना पड़ेगा विपक्षी पार्टियां माने आना माने आख बंद कर ले बात दूसरी है अब रही बात योगी की देखें इमर्जेंस ओफ ट्रू लीडर या लीडर्शिप स्टाइल यह चीज आपको योगी से मिलेगी योगी को मैं कई मामलों में कर्म योगी भी विकास का मोया जादा हो योगी जी आगे बढ़ने के लिए इन्होंने कभी किसी नेता के पैर नहीं पकड़े आप याद करिए इनकी अपनी हिंदू वाहिनी होती थी पहले यह बीजेपी में नहीं होते थे इन्होंने अपने आप से संघर्श करके आगे बढ़े और यही लेजन था कि इनकी प्रतिभा और दबाओ को देखते हुए लखनव में जब चुनाव हुए था यूपी के तो मुख्यमंत्री की रेस में कई लोग थे लेकिन दबाओं में आके पूरी बीजेपी आरसस को निर्णा लेना पड़ा कि योगी को जो है इग्नोर नहीं किया ज दिखा जाए कि कॉमन सेंस वाली ख़वर है इस तरह की जानकारी हर लोगों को हो जाती है सोशल मीडिया पर हम आप सभी होते हैं या पॉलिटिकल पॉलिटिकली इसे रिच ख़वर माना जाए चूंकि लोग सभा का चुनाव है या फिर एक एक चीज़ और समझ लें या फि मतलब बोलेंगे हाँ योगी के अंदर दम है वो लीडर है क्योंकि जिसके बारे में सौ लोग बोल रहे हैं तो हम आप भी उसके बारे में हमारा पर्शेप्शन बनेगा दूसरा सबसे स्टेटिक रिच इसलिए है कि जो बिरोधी दल के जो नेता है जिनके पास चेहरा नही है यूपी में समाजवादी पार्टी के पास जो है वो सुसुपत आवस्था में बैठे हुए है बसपा की बहन जी भी बहुत अच्छी नेत्री है लेकिन एकदम सोई हुई है तो उनका मनोबल भी देखिए ये वार है पूरा का पूरा जो इलेक्शन होता है या पॉल्टि पर इस चीज को देखा जा रहा है योगी जी के अंदर कुछ ऐसी चीजें के रूप में समझ गया मैं देखिए विकल्प वाले सवाल को सुनना नहीं चाहते या सून कर दो कर दो कर दो यहां पर को दूसरा विकल्प की बात ही नहीं है और एक मिश्रा पॉलिटकल साथ है जितंद्र चौद्री जी कॉंग्रेस के नेता आप फक्रूल हसन जी स्वाक्त है समाजवादी पार्टी के नेता कुमार अशुप पांडी जी के कॉमन से ज्यादा लगता देखिए बार बार इसलिए कह रहा हूं कि एक सोशल साइंटिफिक एक रिलेशन है इस तरीके से अगर खबरें उसके अंदर उसके जहान में बैठना शुरू हो जाए किसी नेता के लिए तो ऐसा क्या मानना ठीक रहेगा कि एक बड़ा मुव्मेंट होने की तैयारी एक बड़े इमर्जेंस की तैयारी है और शायद यहीं इमर्जेंस योगी की फिवर में जाता कर रहे हैं यही तो बात है यही तो अलग नए आदमी को योगी जिनका प्रभूत केवल और केवल डिस्टिक तक था उसको उठाके आरे से बीजेपी अपना इतने सर पर क्यों बैठा हुए है क्यों इतना मात तो दे रहा है क्यों योगी जी ने दूसरे इस्टैबलिस जो नेता है मुख्यमंत्री है उनको पीछे छोड़ दिया और पूरी पार्टी में जो है वह एक चेहरा बन गया सबकी पहली पसंद बन गया है इसमें पहला कॉंट्रिब्यूशन या जो मतलब मैं बधाई देना चाहूंगा वह योगी जी का अपना खुद का अपना इंडिव मैनेजमेंट है उनके अंदर छमता थी प्रदिवा थी जब वह बीजेपी से नहीं जुड़े थे तब भी वह पॉपलर थे बहुत सारे नेता ऐसे हैं जो अपने विधान सभा चेत्रया शहर तक ही जिंदगी पर लिम्टेड रह जाते हैं लेकिन पूरे देश में वह उनका पर सेप्शन अपने नेता की तरह वो नहीं बनाती है वो रिजेक्ट कर देती है बहुत सारे आसे नेता है जो बोलते हैं बहुत अच्छे हैं लेकिन पूबिक और पीछे के कारकाल का कोई दाख दबा या फेलि और नहीं है विल्कुल यानि विफक्स को को कोई भी अंगली या कीचन उठाने का मौका नहीं मिलेगा अगर वह इसका जवाब बहुत अच्छे तरीके से दूसरा सबसे कि 2019 में पी-म कंडिडेट के लिए डिकलेर ना हो लेकिन टॉप इंडिया में यूज किये जाएंगे जिसकी शुरुवात हो गई है करनाटका में एंपी में ये गए विदान सवाचुना में जिस तरह से रेलिया होंगी तो मतदाताओं को अट्रैक्ट करने के दो तरीके होते ह एक तो जैसे टॉप लीडर मोदी जी अपने आप में ब्रैंड बने हुए है इंफ्लूएंसर के रूप में योगी जी को पूरे इंडिया में घुमा रहे हैं क्यों नहीं वसंदरा राजे जी को घुमा रहे हैं चौहान जी को घुमा एंपी वगरा के जो यह आप देखे र की भारत की सांस्कृतिए दरोवर को भी उन्होंने अच्छे रखने का और मजबूत करने का भी काम साथ ही का अधीकारिया वी क्लीने विकास का लग प विकास का भी कार Bennett किया वो प्रभावी नहीं है, MPK नहीं है, सवाल यह है कि तीन-तीन मुख्यमंत्री जो 20 साल से परफॉर्म कर रहे हैं, उनको चोन के योगी जी के उपर आप लोग क्यो भरोशा कर रहे हैं, सवाल यह है, योगी जी भरोशे के लायक है, योगी जी भरोशे के लायक है, और जंता उ जिसको पिया माने वह सुहाग无 Sooagin उसमें कोई इफ और बड नहीं है जिसको पिया माने वह सुहाग इन जिसको जनता जानना चाह रही है यह अशन्द आम आतन लगत no सब्सक्राइब कर रही है मैं सिर्फ सोशल मीडिया की बात सब अपने अपनी जगें अपना सम्मान है और योगी जी के अंदर जो आप अलग करती है कुमार साब देखे सवाल मेरा बड़ा सीधा रहता है जो योगी जी का आप उसे बड़ा रुमा करें तो चांसर देने की पूशिश करता है और जो उनका हिंदु तो है जो उनका सीधे बोली है कि उसकी पूजा होती है कुमार साथ खुड़ा सुरूचे अप त्यागी है उसकी सब्तुर पूजा होती है विद्वा के समय पताराओं की योगी इक नबर वन है त्यागी है और वह पूरे सबस्ट हैं जब किसी लीडर का मैं सब्सक्राइब करना चाहता हूँ जब अखलेश यादव जब अखलेश यादव सीम बने थे तो उनका भी एक तरह से बड़ा इमर्जेंस था मैं उस वक्त उस चुनाव को बहुत अच्छे से कवर भी किया था जब अखलेश यादव समाजवादी पार्टी जब सीम बने थे मुलाइम सीम आदव का बड़ा सपोर्ट था बाद परिवारबाद के आरोप लगे बाद परिवार किस तरह से दिखे खंडि परदेश की समाजवादी को मिंटन नहीं रख पाया है कि अनुकमंत्री यों वहाँ पर आपकिसी एक मुख मंतरी का अधलन क्यों कर रहे हैं? करें परवक्ता के साथ बहुत कि जर्बी करें मित्र भारती जनता पार्षी के परवक्ता के दर बकुद हो कि कि अपधर करते हैं परिवारवार्थ की बात करना भाती जन्ता पार्टी के मुझे परिवारवार्थ की बात करना भाती जन्ता पार्टी की बात करने लोगी ने संघर्ष से हासिल किया है योगी के संघर्ष ने उनको सफलता जिराई है एक ठीक है सवाल नहीं है ओढ़ी के सब्सक्राइब को मजदूर के बैटे से अच्जूर बने है इनकार इन बहुंवावरों से काम नहीं चलेगा इन देखे दिखता तो है अगर आप हमें जूठा भी कह देंगे जूठा भी सावित कर देंगे तब भी आम जनता को तो पता चलेगा कि परिवारबाद किस तरह से समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी को पर हावी है कि सन्यासी की तरह जिनका पूरी तरह से बिहेवियर है उनका जीवन है वो उत्तर प्रदेश के सीम बन गए एक लोकतंत्र तो दिखता है ना बीजेपी के अंदर क्या इस तरह के पैटरन को लागू करने के लिए कांग्रेस को नहीं कर अजाए कया लिए में अच्छा काम कर रहा है मेहनती है बड़ा वीजeur है तो खालता है n ने यहां पहले से लगते आ रहें कि फक्ष लगाता रहता है हमारे पास ना है अदुन्टान को हर घर अब राजनीती मैं करने और वरामन ऑंत्ता राओं रेघ्र न्या?? परिवारवाद तो पूरे टेस में एक सिर्पर परीवारवाड किया कर रहे हैं बिदायक का बेटा यह बिदायक बनेगा नया किसी आजमी को टिकट नहीं मिलेगा इसे लोग परिवार ने तो सब जगे चलता है गांधी परिवार से क्याने बानक बाद को पर्धानमंतरी देश का बना नहीं पीछे सवानिया गांदी जब जाती है उन्होंने पर ढदरी का ठुकरा कर और ऑर अची परिवार वार होता थो प्रिवार जोटा थो सब सब्सक्रांगे को खी ना हम और झाड़ी में अच्प लि कि नीचिता के लिए पातरदा किया सकता रही होती है जिन शब्दों का प्रेव आपका रही है ऐसे शब्दों से बचा जाए आपको पार्यों इस कि नीचिता के लिए अपका जाने का रह आगा है fashion को यह बीजिए बताइए योगी जी के अंदर ऐसे क्या खास चीज़े हैं जो कि आप अपने तीन जो पंदरा साल से उनको पीछे छोड़के बीजे पी ने योगी जी को आगे कर दिया यह तो बड़ा अन्याय हुआ सर्शिवराज सिंग चौहान वसंदरा राजे और रमन सिंग जो वह कर रहे हैं कैसे कांगरेस और समाजवादी पार्टी टीकार ब्राइब की तुरास ग्रह गया खुकिये क्या इस हुआ एक के रुके तक पुझे तौह सुनके सवाल सुने सवाल ठीक है ठीक है बहुत देर से हम लोग योगी कर रहा है सवाल ठीक है सोशल मीडिया पर योगी जी चाहे हुए है जमीनी लेवल पर एक्शन मोड में योगी जी दीख रहे हैं लेकिन तमाम तरह की घटनाएं नहीं रूक रही है अशोक पांडेजी इसका भी तो जवाब दीजिए थोड़ा सा लॉएंड और पर देखे सवाल उठ र तब तक कुछ भी कर लिए सोशल मीडिया पर चाहे 25 और 50 लाग के करोड़ आपके फॉलोर सुजाएंगा उसे क्या भारती जनता पार्टी के राज में एक भारती जनता पार्टी के सारे चार साल के शाशन में आतंकवाद नहीं हुआ एक भी आतंकी घटना नहीं है और जो क जो ब्रस्टाचार अभी अभी देखिए पंजाब में धर्म गुरू है उनके शिवर में तो वो आतंकी करना नहीं थी सर्व पूरी तरह से गिरावटा की हद होती है पूरे तो पेगिरे हैं अभी पंजाब में 100 धर्म गुरू है जो उनके शिवर में पंपटाता हूं क्यों हो नहीं है तो आपकी गौर्ट है नहीं है पहराईच में मैं बता सुनिया मेरी बात बहराईच में तुम्हारा पीजर में है योग ठपर चपनी से चलाता है आपको आपको ये करवाही की गए और अपने बातो राल करिया". अपने अपने बतो खने कि बात करी वित्या burada है , अपने पोरे दख को बात के रगयिया। सिसका पती मरा है कि इसका ही पितना ही आप उलाक प्तरदा की जविए आप पर रहा है जा उसका पेटा हुआ आप इस ला सकते हो आप पार करते हो आप सत्य बोले से घबार करते हो चोदरी साप ठ्रावा सो रुकेंगे अशोपान नी रूके बिना रूकें बिना सवार फिने कुछी बोलना ठीक रही है सब्सक्राइब पार्टी का पोस्टर वाए अखलेश यादब सब्सक्राइब अखलेश यादब अखलेश यादब के पास एक नट चौधरी साप सब्सक्राइब सब्सक्राइब पार्टी के अंदर आई समाजवादी पार्टी के अंदर जिस तरह से योगी जी का इमर्जेन सो रहा है अगर आप ना माने या जैसे भी माने सोशल मीडिया के पैरामीटर को माने या जैसे भी माने या जन जन का नेता ना माने तब पूरी तरह से खिसकता जा रहा है आप लोग का जनाधार घठता जा रहा है क्या इस तरह की बात है किसी पैरामीटर पर आप मेरी बात सही लग रही आपको देखे, देखे, मैं बताओं कि संगठन के जहां तक बात है, समाज जदी पार्टी अपना संगठन को बहुत अच्छी तरीके से नीचे से हमने जो काम किया है, डेर साल से हम संगठन पर ही काम कर रहे थे, हम लोग सबस चुनाव के लिए तयार हैं, जहां तक बात आप पोश् लगाज नहीं हुए है, तो यह जो बॉकलाहत है, यह जो चीजे नज़े भार्टी जनता पार्टी के संगठन में नजर आ रहे हैं, आप हम से कहते हैं कि हम लोग की घरावत आरी है, मैं क्यों पूछना चाहता हूं भार्ती जनता पार्टी के सायोगी क्यों ने छोड़के पर अब दोटा हुआ जाती है जितने भी बनात्कारी बच्चों के लिए आपके साथ लुपने आपके विदायद बनात्कारी है हैं यहां सब्कुर्ण है था ऐसे करें दोटेखने की सब्सक्राइब जिससे प्रजश करें अधर कर दोटेखने एक आधी दोटेखने में कुछटिव कर दोटेखनें जाएंधा दोटेखने थे पर देंने पुरिश्टर ब्रामा समाजादी पार्टी के रहा है और जिस नेता के हाथ जे सागतर को मज़ूप कर देखा जाए तो भरते हुए नेताओं में यूपी में देखा जाए तो अखिले स्यादों को मैं बहुत अच्छा मनता हूँ इन्होंने अतीक आहमत को स्टेश से हटा दिया खा कि हम ऐसे लोगों को नहीं रठेंगे अपने आप में एक बहुत ही मजबूत इरादे वाली बात होती है हुआ क्या अखिले स्यादों जी लाचार कहां हो गए उतना उनको अनुभा नहीं था और आगे बनी होती ना तो अखिले स्यादों एजे लीडर की तरफ बहुत ही ज्यादा अपीलिंग उनका है लेकिन अब ठीक है हार जीत हो नहीं है लोग शलेंत करते हैं बाहर के लोग अंदर के लोग भी करते हैं तो दो-तीन फांक में जो बटना मुलायम सिंह यादों कुछ और बोल रहे हैं यह दो-तीन लोगों ने जो अख्लेश यादों को छोड़ दिया ना अधर वाइस उनके अंदर भी मुझे गजब की परतिबा दिखती है नय उभरते हुए अगर नेताओं में देखा जाए तो तो मैं यह बोलूँगा कि अख्लेश यादों भी कम से कम इस झाल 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 झाल